स्टूडेंस इस वीडियो में हम लोग देखेंगे CISC प्रोसेसर तो इसका फुल फॉर्म है कॉंप्लेक्स इंस्ट्रक्शन सेट कंप्यूटर तो यह यूज होता है तो मिनिमाईज देखेंगे CISC प्रोग्राम और इंस्ट्रक्शन सेट को सिंप्लिफाई करके CISC प्रोग्राम कम करता है यहां पर क्या कर रहा है यहां पर भी सेम इंस्ट्रक्शन आप देखेंगे CISC में वन क्लॉक साइकल में हो रहा था यहां पर क्लॉक साइकल ही किनूर कर रहा है तो यहां पर क्लॉक साइकल मैंटर ही नहीं करता लेकिन इंस्ट्रक्शन सेट मिनिमाईज होने चाहिए तो यह यूज होता है आपका बड़े-बड़े सिस्टम में जैसे कि डेक्स्टॉप और लाप्टोप मोबाइल और टैबलेट से तो बड़े हैं इसलिए I told that और इसमें बहुत ही कम मेमरी यूज होता है less memory is used that is RAM आप यूज कर सकते हैं तो स्टोर दा इंस्ट्रक्शन इसका अर्किटेक्ट्चर ओल्मोंस सिमिलर है राइसे से चंचोल यूनित है फ्वेर इंस्ट्रक्शन और डेटा पाथ है उसके साथ आपका वहां पे था राइसे में यहां पे हार्डवर्ड कंट्रोल यूनित सेम है यहां पे कंट्रोल यूनित यहां पे आपका डेटा पाथ था यहां पे राइसे में डेटा पाथ था यहां पे CISC में इंस्ट्रक्शन डेटा पाथ और इस प्लेस में राइसे में था इंस्ट्रक्शन कैश लेकिन CISC में है माइक्रो प्रोग्राम कंट्रोल यूनित लेकिन cache memory is there with data path यहां पर और last में है main memory तो CISC का characteristic क्या है कि जैसे कि RISC में आपका character बहुत सारे आपको कैसे था वहां पर few instruction था यहां पर few instruction है लेकिन वहां पर क्या हो रहा था कि addressing mode हम लोग को काम यूज करने थे लेकिन CISC में many addressing modes are used और लेकिन large number of instruction use करने है हम लोग को CISC में large number of instruction रहते हैं जिसको हम लोग minimize कर सकते हैं और variable length of instruction format वहां पर था fixed length और several cycle may be required to execute one instruction और instruction decoding logic is very complex तो इसी तरह से CISC processor complete होता है